पेज नंबर 23 से 25 पे आते हैं, income statement FSA 2023 text book. Last lecture में हम लोग ने income statement बैलेंस शीट का बेसिक्स देखा था। उसमें income statement कैसे देखा था, यहाँ पे एक्सपेंस, फिर यहाँ पे इनकम, राइट। अभी हम लोग थोड़ा और प्रैक्टिकली देखेंगे कैसे कंपनी में एक्चुअल में एनुअल रिपोर्ट में दिया जाता है। तो आज का सेशन में मैं आपको बहुत सारे चीज़ें सिखाऊंगा। ये एक लेंथी चैप्टर है, तो ये हम लोग आज 60% के आसपास कंप्लीट करेंगे। कंप्लीट करने के बाद एक्चुअल कंपनी का उठा के देखेंगे income statement कैसे होता है करके, ठीक है। तो income statement अभी कैसे होता है, सेल्स, कॉग्स, एक एक लाइन आइटम डिटेल में बताऊंगा, अभी के लिए एक बार लिख लेता हूँ। ग्रॉस प्रॉफिट माइनस मेरा रेंट आ जाता है, सैलरीज आ जाता है, डेप्रीसिएशन आ जाता है, एडमिन, एडमिन आता है, सेलिंग आता है, डिस्ट्रीब्यूशन आता है, will give me EBIT minus interest, net income. इसमें भी थोड़े लाइन आइटम्स लेना है, वो मैं आपको धीरे धीरे बताऊंगा। तो अज्यूम करो हम लोग एक कैलकुलेट, कैलकुलेटर मैन्युफैक्चरिंग बिजनेस है। हम लोग का बिजनेस क्या है, कैलकुलेटर मैन्युफैक्चर करना और बेचना। तो सेल्स में क्या आएगा, quantity into selling price. COGS में क्या आएगा, क्वांटिटी इनटू कॉस्ट प्राइस। जितना क्वांटिटी बेचा उतना क्वांटिटी का कॉस्टिंग आएगा, बराबर। हम लोग वो परचेज चेंजेस वो करने के बाद नेट नेट अपना कितना आएगा, ये क्वांटिटी और ये क्वांटिटी मैच करना चाहिए। अभी यहाँ पे कॉस्ट प्राइस के अंदर कौन सा कौन सा लाइन आइटम जाएगा, क्या लगता है? ये जो कॉग्स हम लोग लेते हैं, कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड, जो भी सामान मैंने बेचा उसका खर्चा कितना है, that is COGS. उसके अंदर जो कॉस्ट प्राइस है वो कॉस्ट प्राइस के अंदर कौन से कौन से लाइन आइटम होंगी, क्या लगता है? तो जैसे अभी फॉर एग्जांपल कैलकुलेटर बेचा ना, तो कैलकुलेटर बनाने के लिए क्या क्या खर्चा लगता, लगता है। तो अभी कैलकुलेटर बिजनेस चालू करना है तो सबसे पहले क्या एक फैक्ट्री भी तो डालनी पड़ेगी ना, एंड एक ऑफिस प्लेस भी होना चाहिए जहाँ पे सेलिंग हो रहा है एम्प्लॉयज़ के थ्रू। तो कैसे होता है ये मेरा कॉस्ट प्राइस में क्या क्या आएगा, सबसे पहले रॉ मटेरियल है कि नहीं, तो इसके अंदर कौन सा कौन सा खर्चा रहेगा मेरा, रॉ मटेरियल का खर्चा, उसके बाद रॉ मटेरियल को लाने का खर्चा है कि नहीं, तो फ्रीट लॉजिस्टिक्स वही फ्रीट इनवर्ड्स। उसके बाद फ्रीट से चलो आ गया, ट्रांसपोर्टेशन हो गया, तुरंत बन जाएगा क्या, नहीं, वो रॉ मटेरियल को क्या करना पड़ेगा, स्टोर करना पड़ेगा। तो वेयर हाउसिंग का कॉस्टिंग, रॉ मटेरियल को जो स्टोर करते हैं उसका, अभी नॉर्मली क्या होता है ना, कंपनीज रॉ मटेरियल और फिनिश गुड्स दोनों साथ में स्टोर कर देते हैं, तो बहुत बार कॉस्टिंग यहाँ पे भी वो लोग ले लेते हैं। बट एक्चुअल सेंस में जब रॉ मटेरियल का जो कॉस्टिंग है, रॉ मटेरियल को जैसे लेके आए उसको जो वेयर हाउस में रखते हैं उसका कॉस्टिंग यहाँ पे आएगा। फिर क्या होएगा, नेक्स्ट टाइम उसको कहाँ लेके जाना पड़ेगा? फैक्ट्री में लेके जाना पड़ेगा। और फैक्ट्री में लेके जाके उसको क्या करना पड़ेगा? प्रोसेस, प्रोसेसिंग खर्चा। अभी प्रोसेस करने के लिए ऐसे ही हो जाएगा क्या? नहीं ना, पावर एंड फ्यूल लगेगा ना, इलेक्ट्रिसिटी। तो वो कैसे बोलते हैं वो लोग फैक्ट्री लेवल पे? पावर एंड फ्यूल। उसके बाद लेबरर्स, लेबरर्स काम करेंगे ना, तो उनको क्या देना पड़ेगा? वेजेस। एक बार प्रोडक्ट बन गया और उसके बाद उसको जब स्टोर करेंगे ना, वो यहाँ पे नहीं आएगा, वो यहाँ पे आएगा। या प्रोडक्ट बनने के बाद उसको जब बेच रहे, फ्रीट आउटवर्ड्स, लॉजिस्टिक्स जब कर रहे, वो सब यहाँ पे आएगा, सेलिंग डिस्ट्रीब्यूशन वहाँ पे आएगा। बट जब प्रोडक्ट बन रहा है उसके रिलेटेड सारे कॉस्ट कॉग्स के अंदर आते हैं, ऐसा होता है वो। ये क्लियर है क्या? तो sales minus COGS will give me what? Gross profit. Gross profit मतलब क्या? फैक्ट्री लेवल पे आपका क्या प्रॉफिट हो रहा है। अभी आपका कैलकुलेटर मैन्युफैक्चरिंग बिजनेस है, तो फैक्ट्री लेवल पे आपका प्रॉफिट हो रहा है कि लॉस हो रहा है? फैक्ट्री लेवल पे तो होना ही चाहिए ना। तो इसके लिए हम लोग कंपनीज में क्या देखते हैं ना, ग्रॉस प्रॉफिट क्या है कंपनीज का, अलग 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 कंपनीज का ग्रॉस प्रॉफिट मार्जिन क्या है। मतलब ऑब्वियसली सेम इंडस्ट्री में देखना है। कल को आप डीमार्ट को और एशियन पेंट्स को कंपेयर ही नहीं कर सकते। डीमार्ट मार्जिन वाला बिजनेस नहीं है, एशियन पेंट मार्जिन वाला बिजनेस है। डीमार्ट कभी ये नहीं बोलता ना मेरा आलू बेस्ट है, वो बोलता है भाई सबसे सस्ता देंगे हम, सौ रुपये पे पाँच रुपया कमाता है डीमार्ट, बट वो इतना ज़्यादा क्वांटिटी में बेचता है कि वो पाँच रुपया भी बहुत बड़ा बन जाता है। ये उनका बिजनेस। तो हम लोग को ग्रॉस प्रॉफिट अगर देखना है तो वो इंडस्ट्री के अंदर देखना पड़ता है। अलग अलग कंपनीज, कोई भी कंपनी उठा के नहीं कंपेयर कर सकते, वो सब मैं आगे डिटेल में बताऊंगा। मार्जिन्स मतलब समझता है, अभी फॉर एग्जाम्पल सौ रुपये का सेल किया और सिक्सटी रुपीज़ कॉग्स है, मतलब सौ रुपये में बेचा मैंने, साठ रुपया मुझे लगा, तो कितना हो गया ग्रॉस प्रॉफिट? चालीस। तो मार्जिन कितना हुआ? सौ रुपये में बेचा और चालीस प्रॉफिट किया, तो मार्जिन कितना है? Forty divided by hundred, forty percent. तो gross profit divided by sales. वो सब पे मैं आऊँगा, रेशियोज जब करेंगे तब हम मैं बताऊंगा। ये हो गया मेरा फैक्ट्री लेवल का प्रॉफिट। अभी फैक्ट्री लेवल के प्रॉफिट मतलब मेरा प्रॉफिट है क्या? नहीं। उसके बाद क्या करना पड़ेगा, मेरे को एक ऑफिस सेटअप करना पड़ेगा, क्योंकि ये कैलकुलेटर मैं खुद तो एज अ प्रमोटर तो जाते नहीं रहूँगा ना जगह पे, मेरे को क्या करना पड़ेगा, एम्प्लॉयज़ हायर करने पड़ेंगे जो मेरे लिए काम करके बेचेंगे ना, तो उन लोगों को सैलरीज देना पड़ता है। फिर अभी ऑफिस रेंट पे लेना पड़ेगा, अगर हाँ बहुत पैसा है तो फिर खरीद लो, नहीं तो फिर नॉर्मली क्या होता है, रेंट सैलरीज भी फिक्स्ड रहता है। अच्छा, फिक्स्ड कॉस्ट का मतलब क्या होता है? अकाउंटिंग में हम बोलते हैं ये फिक्स्ड कॉस्ट है। फिक्स्ड कॉस्ट का मतलब क्या है? फिक्स्ड कॉस्ट ये नहीं है कि हर साल फिक्स्ड रहेगा। फिक्स्ड कॉस्ट का मतलब ये है कि सेल्स कुछ भी हो जाए, खर्चा अपने को यही रहेगा।
अभी एम्प्लॉयज़ है मेरे, मैं अगर दो एम्प्लॉय हायर किया है, दोनों को पचास पचास हज़ार महीने का देने वाला हूँ। अभी मैं महीने का एक लाख बेचूँ या पचास हज़ार बेचूँ या दस लाख बेचूँ, मेरे को मेरे एम्प्लॉयज़ को सेम अमाउंट देना पड़ेगा, पचास पचास हज़ार। मतलब regardless of the sales I am doing, मेरे को उसको खर्चा फिक्स देना पड़ेगा, उसको बोलते फिक्स्ड कॉस्ट। फिक्स्ड कॉस्ट का मतलब ये नहीं कि हर साल अमाउंट फिक्स्ड रहेगा, वो अगला साल इंक्रीमेंट मांगेगा ना। तो फिक्स्ड कॉस्ट का मतलब ये कि सेल्स जैसे भी चेंज होता है उसके हिसाब से खर्चा चेंज नहीं होएगा, रिगार्डलेस एक फिक्स्ड रहेगा। लेकिन वेजेस सब क्या होता है, ये वेरिएबल होता है। आप ज़्यादा उससे काम कराओगे वो ज़्यादा आपसे मांगेगा पैसा पर आवर या कितना यूनिट से, उसके हिसाब से एक परसेंटेज लेके वो लोग काम करेंगे, है कि नहीं। इलेक्ट्रिसिटी, ये सब कुछ, रॉ मटेरियल, आपने ज़्यादा सामान बेचा तो ज़्यादा आपको रॉ मटेरियल लगेगा, है कि नहीं। तो ये सब वेरिएबल खर्चा है, ये सब फिक्स्ड होता है। डेप्रीसिएशन क्या है, अभी है ना, नॉर्मली कैसे होता है, ऑफिस का और फैक्ट्री का दो अलग डेप्रीसिएशन होना चाहिए, क्योंकि फैक्ट्री में मशीन लगेगी, ऑफिस में क्या लगेगा, एसी, कंप्यूटर्स, फिर जो भी है फर्नीचर, सब कुछ लगेगा, सबका डेप्रीसिएशन होना है। अभी कैसा होता है ना, मैंने ऐसा कंपनीज देखा है जहाँ पे फैक्ट्री का अलग डेप्रीसिएशन दिया और ऑफिस का अलग दिया है, but normally 90-95% of the times company क्या करती है, एक साथ डेप्रीसिएशन क्लब कर देती है, समझा, ऐसा अलग अलग नहीं करते वो लोग, क्या करते हैं, एक साथ डेप्रीसिएशन क्लब कर देते हैं। इतना समझ में आया क्या? एंड ये एडमिन, सेलिंग, डिस्ट्रीब्यूशन सब खर्चा, ये सब हटाने के बाद क्या आता है, ई बी आई टी। इसका क्या, इसको क्या बोलते हैं, earnings before interest and tax. इसका दूसरा नाम है ऑपरेटिंग इनकम। finance में एक्चुअली cfa क्या बोलता है, इसको ऑपरेटिंग इनकम बोलता है। जब हम लोग एक्चुअल जॉब करते हैं तो एबिटडा करके बोलते हैं, वो, वो मैं आगे आपको सिखाऊंगा क्या है करके, बट अभी ये समझा ई बी आई टी, उसमें डेप्रीसिएशन अमोर्टाइजेशन ऐड किया तो एबिटडा करके आता है, बट उसमें अभी नहीं जाना। cfa क्या बोलते हैं, ऑपरेटिंग इनकम क्या है, ई बी आई टी। अभी ऑपरेटिंग इनकम का मतलब क्या है, ये सब इसको हम लोग क्या बोलते हैं, रेंट, सैलरी, डेप्रीसिएशन, इसको सबको हम लोग बोलते हैं opex, operating expenses. Operating expense मतलब मेरा कोर बिजनेस में मेरे को क्या क्या खर्चा लगता है डेली, मेरे कोर बिजनेस में मेरे को क्या क्या खर्चे लगते हैं डेली, that is opex. वो अगर हटाएंगे तो क्या आ जाएगा, EBIT, which is called as operating income. Operating income मतलब क्या, मेरे कोर बिजनेस से मुझे कितना प्रॉफिट हो रहा है, मेरा कोर बिजनेस से कितना प्रॉफिट हो रहा है। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है समझना, क्योंकि कंपनीज है ना कभी-कभी अपना नॉन कोर प्रॉफिट्स भी इधर डाल देते हैं। वो सब मैं आपको बताऊंगा इसके बाद, एक बार मैं ये सिखाने दो, फिर मैं आपको एग्जाम्पल्स के थ्रू एक्सप्लेन करूंगा क्या मैं बोलना चाह रहा हूँ। बट इतना समझा क्या, gross profit minus operating expenses will give me operating income. Operating income मतलब मेरे कोर बिजनेस से मुझे कितना कमाई हो रहा है। मेरा core business is what, selling calculators. तो कैलकुलेटर बेच के मेरे को कितना प्रॉफिट हो रहा है वो है। उसके बाद क्या किया है मैंने, इंटरेस्ट लेस किया। ये कौन सा इंटरेस्ट है, अभी बिजनेस के लिए लोन उठाया रहेगा ना मैंने, तो इंटरेस्ट देना पड़ेगा।
तो जो भी इंटरेस्ट खर्चा है वो interest expense will give me EBT, minus my taxes will give me net income. इतना क्लियर है सबको? अच्छा, अभी इसमें एक सिचुएशन लेके आता हूँ मैं, ठीक है। अभी कैल-, कैलकुलेटर मैन्युफैक्चरिंग के लिए ना मैंने दस मशीन खरीदे, ठीक है। एक एक मशीन सपोज फाइव लैक्स का मैंने खरीदा तो पचास लाख गया। अभी है ना मुझे ऐसा लग रहा था दस मशीन मेरे को लगने वाला है, बट एक्चुअली नाइन मशीन्स में ही मेरा ये साल next year and third year काम चल जाने वाला है। तो एक मशीन तो फुकट हो गया ना, मैं नौ मशीन में काम चला सकता हूँ, क्यों, क्यों दसवां मशीन चाहिए? क्योंकि उसको मेंटेन मेंटेन करने का खर्चा आ जाएगा। एंड it so happens कि मार्केट में अभी मशीन अवेलेबल नहीं है ये। तो मैं जब ये सेकेंड हैंड में बेच रहा हूँ ना, मैंने पाँच लाख में खरीदा, बट मैं बेच पा रहा हूँ सपोज उसको छः लाख में, यानी कि एक लाख का प्रॉफिट कर रहा हूँ ना मैं मशीन बेच के। प्रॉफिट कर रहा हूँ मतलब Income statement में आएगा। अभी मेरा क्वेश्चन आपके लिए ये है, मैं मशीन बेचा ना, एक लाख रुपए का प्रॉफिट हुआ ना, वो एंट्री कहाँ पे आएगा? ग्रॉस प्रॉफिट के ऊपर आएगा, ग्रॉस प्रॉफिट और ईबीआईटी के बीच में आएगा कि ईबीआईटी के नीचे आएगा?
ग्रॉस प्रॉफिट के नीचे आएगा।
ग्रॉस प्रॉफिट के ऊपर, ग्रॉस प्रॉफिट के नीचे कि ईबीआईटी के नीचे?
प्रॉफिट के नीचे।
ईबीआईटी के नीचे। कितने लोगों को लगता है ईबीआईटी के नीचे? अच्छा, और बाकी आपको क्या लगता है?
EBIT के ऊपर है।
अच्छा, तो क्या है ये ईबीआईटी? ऑपरेटिंग इनकम, मेरा कोर बिजनेस से कितना प्रॉफिट हो रहा है। ये जो मैंने प्रॉफिट किया ये मेरा कोर बिजनेस प्रॉफिट है। मेरा कोर बिजनेस क्या है? कैलकुलेटर बेचना, कैलकुलेटर के मशीन बेचना नहीं है। तो ये मेरा वन टाइम प्रॉफिट है। कंपनी हमेशा प्रॉफिट नहीं करने वाला है ऐसा, एक आध बार कभी छः साल पाँच साल में करेगा, है कि नहीं? तो एज एन इन्वेस्टर मेरे लिए ये प्रॉफिट वन टाइम है ना, तो इंपॉर्टेंट है क्या? नहीं। तो मैं कभी भी ऑपरेटिंग इनकम में नहीं लूंगा, वो वो मेरा कहाँ जाएगा? इसके नीचे जाएगा। क्या आएगा? Income from non core activities. Income from non core activities कितना? वन लाख। क्या आएगा line item? Gain from sale of machinery. Gain from sale of machinery. समझ में आया? अभी ये इंपॉर्टेंट क्यों है पता है क्या? देखो, कोई भी एनुअल रिपोर्ट में आप देखोगे ना इंडिया में, आपको ऐसे फॉर्मेट में मिलेगा ही नहीं। ट्रस्ट मी, एक एनालिस्ट है ना जो छः आठ लाख कमाता है स्टार्टिंग में जॉब में ना, उसका पहला छः महीना ना इसमें जाता है, उसको सिर्फ ये एडजस्ट करना होता है। कंपनीज है ना, सेल्स डालता है, अदर इनकम कुछ डालता है और फिर सारे एक्सपेंस साथ में लेता है। एज एन एनालिस्ट अपना पहला काम है इसको ऐसे वे में अरेंज करना। ये अरेंज करने के लिए आपको छः आठ लाख दे देते हैं, इतना ईजी होता है, ठीक है। बट ये फिर भी इसमें लोग गड़बड़ मारते हैं कि किधर कौन सा लाइन आइटम होना चाहिए। ऑब्वियसली सिर्फ ये काम के अलावा आपको बैलेंस शीट, कैश फ्लो सब भी करना होता है, बट इस काम के लिए आपको नॉर्मली मिलता है सिक्स एट लैक्स के आसपास। अभी क्या होता है, क्यों ये इंपॉर्टेंट है, कंपनी को मैंडेटरी नहीं है ऐसा देना, तो कोई भी कंपनी नहीं देता इंडिया के हिसाब से। तो एज एन एनालिस्ट मेरा काम है उसको ये वे में अरेंज करना। तो अभी दो कंपनीज है, कंपनी ए, कंपनी बी, ठीक है।
एक कंपनी ने अपना ईबीआईटी डाला है ट्वेंटी करोड़, दूसरे कंपनी ने उसका ईबीआईटी डाला है ट्वेंटी थ्री करोड़, बट जो कंपनी बी है ना, उसने ना एक सेल किया है लैंड का, बेचा है, और उसमें उसको दस करोड़ का प्रॉफिट हुआ, gain from sale of land, और उसने क्या कर दिया है, ईबीआईटी के ऊपर रिकॉर्ड कर दिया है वो। लेकिन अगर आपको ये चीज़ पता ही नहीं है कि ये वन टाइम लाइन आइटम है, आप क्या बोलोगे ये दोनों कंपनी में कौन सा बेटर है, बी। लेकिन एज एन एनालिस्ट देखो इतना इतना इजी लेवल पे नहीं रहता है, मैं आपको एग्जाम्पल्स ऐसे बिल्ड करते जाऊंगा। अभी कंपनी बहुत आगे पहुंच गई है मैनिपुलेशंस के लिए, ठीक है, वो भी मैं आपको सिखाऊंगा कैसे कंपनीज मैनिपुलेट करती है आज के तारीख में, बट मैं बहुत ईजी लेवल से लेके जाऊंगा। तो अगर ये सिंपल हटा दे हम लोग तो कितना उसका एक्चुअल ईबीआईटी है, थर्टीन करोड़ ही है। अभी कौन सा बेटर है, ये वाला। तो ये सब बहुत सारी चीज़ें होती है जो कंपनीज करती है, ठीक है। और इंडिया में ना कुछ पाँच हज़ार दो सौ कंपनीज के आसपास है, ठीक है। ढंग की कंपनी मेरे हिसाब से दो सौ, दो सौ पचास, तीन सौ तक होगा, बाकी सब में कुछ ना कुछ लेवल का मैनिपुलेशन होता ही है। मैं ऐसे नहीं बोल रहा हूँ कि मैनिपुलेशन से तो कमाई नहीं हो सकती, बट एज एन इन्वेस्टर है ना, मैं मेरा अगर हार्ड अर्न मनी डालता हूँ, अगर मैं एक स्क्रिप्ट में सपोज बीस लाख डालता हूँ, तो भाई अपना हार्ड अर्न मनी है वो, ऐसे थोड़ी ना डाल सकते हैं। तो हम लोग को बहुत इंपॉर्टेंट है देखना कि मैनिपुलेशंस हो रहा है कि नहीं हो रहा है। तो इंडिया में ये और ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, यूएस में इतना ज़्यादा जल्दी नहीं होता, ठीक है। सबसे बेस्ट यूके का कंपनीज का अकाउंटिंग होता है जितना मैंने देखा है, ठीक है, उसमें काफ़ी सही बहुत डिटेल्ड वे में होता है। इंडिया में भी होता है बड़े कंपनीज का, छोटे-छोटे कंपनीज थोड़े हैं जो बहुत सुपर अकाउंटिंग करते हैं, बट बाकी बहुत सारे शेडी कंपनीज है जो मतलब लिस्टेड है, लेकिन आप अगर देखोगे तो ऐसा लगेगा क्या कर रहे हैं यहाँ पे, ऐसे क्यों मतलब अकाउंटिंग की है, ऐसे होता है, समझ में आया। तो इंडिया में है तो और ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये इंटरप्रिटेशन करना। finance तो बहुत आगे का बात है, आपको फ्यूचर प्रेडिक्ट करना है कंपनी का, पास्ट ही खराब निकला तो कैसे फ्यूचर प्रेडिक्ट करोगे, समझा। तो ये सारी चीज़ें हमको देखनी पड़ती है, इसके लिए अकाउंटिंग इंपॉर्टेंट है। आपको पता रहना चाहिए कि ग्रॉस में क्या आना चाहिए, ग्रॉस प्रॉफिट में क्या आना चाहिए, एबिट लेवल पे क्या आना चाहिए, सब कुछ। कंपनीज कभी-कभी जो कॉग्स का थोड़ा लाइन आइटम्स यहाँ पे भी डाल देंगे, it is our work to see कि भाई वो किधर क्या। कभी-कभी अदर एक्सपेंस करके एक लाइन आइटम होता है, अदर एक्सपेंस के अंदर बहुत सारे लाइन आइटम्स चले जाते हैं, बट अपना काम है वो देखना अदर एक्सपेंस के अंदर क्या-क्या है जो बेसिकली यहाँ पे लेवल पे आता है, जो अपना फैक्ट्री लेवल के खर्चे हैं। तो ये सारी चीज़ें हमको देखनी पड़ती है, समझ में आया। अभी ऐसा भी होता है कि कंपनी क्या करते हैं, कंपनी बहुत बार एक्सेस मनी जो है एफडी बना के रखती है, होता है ना, बैंक में वो लोग एफडी बनाते हैं तो उसमें से इंटरेस्ट आएगा भी ना, तो वो क्या करना पड़ता है, यहाँ से नेट ऑफ करना पड़ता है। मैंने जो लोन लिया है वो इंटरेस्ट एक्सपेंस हुआ, लेकिन भाई मैंने भी तो कई एफडी बनाया ना, वहाँ से जो इंटरेस्ट इनकम आएगा वो यहाँ से नेट ऑफ होना है। तो क्या होता है कभी-कभी कंपनीज है ना सेल्स के नीचे वो लाइन आइटम डाल देंगे, सेल्स फिर अदर इनकम, वो अदर इनकम के अंदर एफडी का इनकम रहेगा, पर वो मेरा कोर बिजनेस है क्या? नहीं, तो वो इधर से अपने को नेट ऑफ करना पड़ता है। तो ऐसे सारी चीज़ें हमको करना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है, तो ही हम लोग बोल सकते हैं कि दो कंपनीज को एक्चुअली एनालाइज कर सकते हैं बाजू बाजू में रख के, नहीं तो ऐसे सब इशू आ सकते हैं। समझ में आया क्या? अच्छा, उसके बाद पेज नंबर 23 तो बहुत बेसिक ही दिया हुआ है सब, income statement ओवरव्यू। मैं ना एक एक लाइन नहीं पढ़ने वाला हूँ, मैं आपको सीधा सीधा कंसेप्ट एक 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 जो भी वो लोग थियरी में देते हैं ना, वो मैं यहाँ पे लिख के बता दूंगा, ठीक है। आपका इनकम स्टे, आपका जो एफ एस ए सब्जेक्ट है और नेक्स्ट है क्वांट्स, ये दोनों बहुत क्रिटिकल रहने वाला है एंड बहुत लंबे लंबे सब्जेक्ट्स है, ठीक है। तो प्लीज़ मेरे स्पीड में ही रहना, जब भी मैं पढ़ा रहा हूँ नेक्स्ट लेक्चर वो पढ़ के ही आना है, और तो ही तुम लोग का होगा, वो पूरे लूप पे रहेगा। ओके, उसके बाद नेक्स्ट इस पे आ जाओ, पेज नंबर 24। रेवेन्यूज होता है और नेट रेवेन्यूज होता है। नेट रेवेन्यू मतलब क्या? कभी-कभी क्या होता है, आप आपके डिस्ट्रीब्यूटर को माल दे देते हो, बट कभी-कभी कुछ डिफेक्टिव चीजें भी निकलती है तो वो डिस्ट्रीब्यूटर वापस करेगा ना अपने को। सपोज अपन 10 लाख का माल बेच रहे हैं, वो अपने को 20,000 का वापस डिफेक्टिव दे सकता है ना, तो अपना नेट रेवेन्यू कितना हो गया? 9.8 लैक्स। समझ में आया? तो नेट रेवेन्यू का मीनिंग समझ में आया? रेवेन्यूज, नेट रेवेन्यूज, अभी रेवेन्यू भी बोलते हैं, सेल्स भी बोलते हैं, टर्नओवर भी बोलते हैं, ठीक है। उसके बाद एक्सपेंसेस करके एक पैराग्राफ है, देखो एक्सपेंसेस आर दी अमाउंट्स, वहां पे ना, अम, ग्रुपिंग बाय नेचर करके होगा, grouping by nature and grouping by function, grouping by nature and grouping by function. अब इसका मतलब क्या है मैं बता देता हूँ, बहुत सिंपल है, यहाँ पे देख लो। ग्रुपिंग बाय नेचर का मतलब ये है, अभी डेप्रीसिएशन फैक्ट्री लेवल पे भी आता है, जैसा मैंने बताया था, डेप्रीसिएशन फैक्ट्री लेवल पे भी आता है, ऑफिस लेवल पे भी आता है। फैक्ट्री लेवल पे कौन सा डेप्रीसिएशन होता है? जो भी मशीन्स होता है उसका, बराबर। एंड ऑफिस लेवल पे क्या होता है? एसी, कंप्यूटर्स, उसका। ये जो है अपना ग्रुपिंग बाय नेचर, नेचर क्या है? डेप्रीसिएशन इज अ नेचर। मतलब अभी ऐसे समझो, फैक्ट्री लेवल पे भी डेप्रीसिएशन होता है एंड अपना ऑफिस लेवल पे भी डेप्रीसिएशन होता है। बट क्या करते हैं इंड एएस में सब में, ये जो दोनों डेप्रीसिएशन है वो साथ में ले लेते हैं एंड एक ही जगह पे ले लेते हैं यहाँ पे, बराबर है। तो उसको क्लब किया ना हम लोगों ने, इसी को हम लोग बोलते हैं डेप्रीसिएशन को हम लोग क्या बोलते हैं? Grouping by nature, grouping by nature.
आप वैसे देखोगे तो फैक्ट्री में अलग डेप्रीसिएशन है, ऑफिस में अलग डेप्रीसिएशन है, बट दोनों को साथ में क्लब किया, एक ही लाइन आइटम देख रहे हो आप, डेप्रीसिएशन, दैट्स इट। ऐसे नहीं है कि ऑफिस का अलग और फैक्ट्री का अलग, उसको बोलते हैं ग्रुपिंग बाय नेचर। दूसरा एक आता है ग्रुपिंग बाय फंक्शन। फंक्शन क्या है? ऑफिस लेवल के खर्चे एक फंक्शन है, फैक्ट्री लेवल के खर्चे एक फंक्शन है। तो फॉर एग्जाम्पल कॉग्स क्या है, क्या, क्या होएगा? COGS is what a function ना, फैक्ट्री लेवल के सारे खर्चे अपन कॉग्स में डालते हैं ना, इसको हम लोग बोलते हैं grouping by function. Factory level के खर्चे देखो, एक एक खर्चा एक्चुअल में अलग है, वेयर हाउसिंग का खर्चा अलग, फ्रीट इनवर्ट्स का खर्चा अलग, रॉ मटेरियल्स का खर्चा अलग, बट अपन ने क्या किया, सारे अलग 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 खर्चे को एक साथ क्लब करके कॉग्स लिखा, क्योंकि ये क्या है, grouping by, by function. Function क्या है यहाँ पे? फंक्शन ये है कि फैक्ट्री लेवल के खर्चे जो एक साथ अपन ने क्लब किया, जैसे यहाँ पे एडमिन, सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन एक साथ, समझा, ये सब फंक्शंस है कॉग्स। तो COGS is an example of grouping by function, depreciation is an example of grouping by nature. बस इतना ही समझने का है। उसके बाद नेक्स्ट पे आते हैं, लास्ट पैराग्राफ पे आओ, non controlling interest, minority interest करके दिया होगा, right, non controlling interest and minority interest. अभी ये बहुत इंपॉर्टेंट है समझना कि ये minority interest, non controlling interest सब क्या होता है, ठीक है। यहाँ पे मैं टेक्स्ट बुक के से थोड़ा सा एक्स्ट्रा सिखाऊंगा ये वाले पॉइंट में, ताकि आपको समझे कि एग्जैक्ट में क्या होता है। अभी है ना, सपोज करते हैं मेरा कंपनी है, अभी मैं ना एक्सेस मनी सपोज कमा रहा हूँ, तो अभी वो एक्सेस मनी का मैं क्या कर सकता हूँ, किसी और के कंपनी में इन्वेस्ट कर सकता हूँ ना। सपोज अभी मैंने सपोज एक साल में 50 लाख फ्री कैश है मेरे पास, मतलब एक्सेस कमा लिया है 50 लाख, वो 50 लाख का मैं क्या कर सकता हूँ, कोई भी स्टॉक में इन्वेस्ट कर सकता हूँ, है कि नहीं। अभी है ना, यही थोड़े बड़े लेवल पे सोचो कि कंपनी 50 करोड़ 500 करोड़ भी कमा लेती है, है कि नहीं। सपोज कंपनी ने एक साल में 100 करोड़ कमा लिया, ठीक है, वो 100 करोड़ का वो क्या कर सकता है, वो 100 करोड़ का वो वापस री इन्वेस्ट कर सकता है पूरा का पूरा बिजनेस में, या तो वो डिविडेंड्स दे सकता है अपने शेयर होल्डर को, या तो वो क्या कर सकता है, किसी को लोन दे सकता है, या तो किधर तो वो इन्वेस्ट कर सकता है, है कि नहीं। अभी हम लोग बात करेंगे वो किधर तो इन्वेस्ट करता है। अभी वो investment भी तीन तरीके का हो सकता है, उसका 100 करोड़ है भाई, 100 करोड़ छोटा नहीं होता, तो वो तीन तरीके से इन्वेस्ट कर सकता है। एक, वो सोच सकता है कि मेरे को है ना सिंपल है ना ट्रेडिंग या investing के लिए करना है, बट छोटा परसेंटेज डालना है। सपोज उसने 100 करोड़ में से 20 करोड़ नेस्ले में डाला। अभी 20 करोड़ अगर तुम नेस्ले में डालते हो, नेस्ले इंडिया को कुछ फर्क पड़ेगा क्या? नहीं भाई, उसका मार्केट करोड़, मार्केट क्या है बहुत बड़ा है, तो 20 करोड़ से कुछ ज़्यादा मूवमेंट नहीं आने वाला है नेस्ले इंडिया में।
तो सपोज करते हो, करते हैं कि अपन ने मे बी टू परसेंट डाला नेस्ले इंडिया में, टू परसेंट भी नहीं, कितना डाला है अपन ने, बीस करोड़ ना, तो कुछ बड़ा बात है क्या, मतलब वन परसेंट भी नहीं होगा नेस्ले का, वो ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो समथिंग होएगा, बराबर। या तो ऐसे सोचो कि तुम लोग का एक छोटा सा बिजनेस है, उसमें से तुम लोग जो भी आपका एक्सेस कैश आ रहा है ना, उससे तुम लोग ने दस लाख का कोई स्टॉक खरीदा। अभी तुम लोग ने स्टॉक खरीदा तो तुम लोग प्रमोटर को कॉल कर सकते हो क्या, अरे मेरे पास दस लाख का खरीदा है, तू ऐसे ही कर जैसा मैं बोल रहा हूँ। एक तो फ़ोन नंबर भी नहीं मिलेगा उसका, सही बात है ना, मतलब आप कुछ भी कर सकते हो क्या कंपनी में, नहीं। तो ये होता है अपना ज़ीरो टू ट्वेंटी परसेंट, जो सी एफ ए बोलता है कि अगर आप कोई कंपनी में ज़ीरो टू ट्वेंटी परसेंट लेते हो तो आप कुछ नहीं कर सकते खास, ये एक्चुअली गलत है। अगर आप एक बड़े कंपनी में टू परसेंट स्टेक लेते हो तो आप बहुत कुछ कर सकते हो, वो अलग बात है। सेकंड होता है आप इन्वेस्ट कर रहे हो ट्वेंटी टू फिफ्टी परसेंट कंपनी में, आपके पास सौ करोड़ है ना, एक साल में आपने सौ करोड़ कमा के रखा है, आपने कोई कंपनी में फिफ्टी कितना ट्वेंटी टू फिफ्टी परसेंट है ना, आपने कोई कंपनी में फोर्टी परसेंट स्टेक खरीद लिया, आपने कोई कंपनी में फोर्टी परसेंट खरीद लिया, तो इसको हम लोग बोलते हैं इन्वेस्टमेंट्स इन एसोसिएट्स। ये वाले कंसेप्ट पे मैं आता हूँ सबसे, ये जो नॉन कंट्रोलिंग इंटरेस्ट है उस पर। ट्वेंटी टू फिफ्टी परसेंट को क्या बोलते हैं हम लोग, इन्वेस्टमेंट्स इन एसोसिएट्स। मतलब क्या है कि मेरे पास जो भी पैसा है उससे मैं कोई और कंपनी में थर्टी परसेंट स्टेक खरीद लिया। सपोज एक कंपनी है जिसका मार्केट कैप ही सौ करोड़ है, उसका थर्टी परसेंट कितना होता है, तीस करोड़। मैंने सौ करोड़ में से तीस करोड़ वो कंपनी में डाल दी, तो मेरा बुक्स में कैसे दिखेगा वो बैलेंस शीट में, इन्वेस्टमेंट्स इन एसोसिएट्स। तो कभी भी आप एक कंपनी को एनालाइज करते हो ना, अगर बैलेंस शीट में इन्वेस्टमेंट्स इन एसोसिएट्स करके दिखाना, मतलब आपको पता चलना चाहिए अच्छा इसने एक कंपनी को एक्वायर किया है जिसमें ट्वेंटी टू फिफ्टी परसेंट स्टेक है इन लोगों का। ऐसे, ऐसे समझ में आया? एक होता है मोर देन फिफ्टी परसेंट, एक होता है मोर देन फिफ्टी, इसको हम लोग क्या बोलते हैं, सब्सिडरी। सब्सिडरी मतलब क्या ना, मैं कंट्रोल करता हूँ कंपनी को, ठीक है, ये मेरा ही चलेगा वो कंपनी में। सपोज अभी मेरे पास सौ करोड़ का ये ऐसा था, इनका कंपनी है, इनके कंपनी का फिफ्टी फाइव परसेंट मैंने खरीद लिया, तो मेजर होल्डर कौन हो गया, मैं ही ना। उसके पास कितना है अभी, फोर्टी फाइव। तो कौन कर रहा है कंट्रोल, कौन कर रहा है कंपनी को, मैं ही कर रहा हूँ। जब मैं कंट्रोल करता हूँ ना, तो बेसिकली पूरा ही कंपनी मेरी हो गई ना, सॉर्ट ऑफ, पूरा का पूरा कैश फ्लो भी मेरा हो गया, तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, सब्सिडरी। ऐसे समझ में आया? अगर ट्वेंटी टू फिफ्टी परसेंट है <coughs> तो ऐसा जरूरी नहीं है कि मैं कंट्रोल कर रहा हूँ, अगर सपोज यही एग्जाम्पल लेते, सौ करोड़ का है, तीस करोड़ मैंने ले लिया, मतलब थर्टी परसेंट मैंने ले लिया, सेवेंटी परसेंट फिर भी उसका है। यहाँ पे मैं इन्फ्लुएंस कर सकता हूँ उसको, मैं उसको बोल सकता हूँ अरे तू माल इससे क्यों ले रहा है, इससे ले, सस्ते में देगा। बट मैं ये नहीं बोल सकता है कि अभी, अ, सीईओ ना मैं, मैं ही बन जाऊंगा, या तो मेरा ही बंदा सीईओ को बैठाएगा, वो बोलेगा पागल है क्या, मेरा कंपनी है। तो मैं कंट्रोल नहीं कर सकता, बट मैं क्या कर सकता हूँ, इन्फ्लुएंस कर सकता हूँ। जब twenty two fifty percent stake है, that is called as investments in associate. But zero to twenty है cfa के हिसाब से, तो अपना कुछ नहीं होने वाला है। अभी मैं बताता हूँ रियल लाइफ में अकाउंटिंग कैसे होता है। रियल लाइफ में ना किस बेसिस पे होता है, आपका, आपका क्या उसमें इन्फ्लुएंस है उसके बेसिस पे। अगर आप अच्छे से इन्फ्लुएंस कर सकते हो तो investments इन एसोसिएट्स। अगर वो टेन परसेंट भी है अगर आपका कोई कंपनी में, लेकिन अगर वो कंपनी को इन्फ्लुएंस कर सकते हो ना, तो वो investments इन एसोसिएट्स आता है। अगर आपके पास फोर्टी फाइव परसेंट एक कंपनी का, लेकिन आपके पास वोटिंग पावर ज्यादा है, तो आप कंट्रोल कर रहे हो कंपनी को, तो भी वो आपका सब्सिडरी हो सकता है। ऐसा होता है रियल टाइम अकाउंटिंग में बता रहा हूँ, वो आपको लेवल टू में आएगा, लेवल वन में नहीं है। इतना समझ में आया? जो अपन करते हैं ना स्टॉक में ट्रेड या इन्वेस्ट, वो ये वाला है जिधर अपना कुछ नहीं चलने वाला है, समझा? अपना ना कंट्रोल है, ना इन्फ्लुएंस है, ना कुछ है, बस अपने को सोचना है, एनालिसिस करना है कि ये कर देगा भाई काम अपने लिए, नहीं किया तो गए, समझा? वो पहला वाला है। ऐसा क्लियर है तुम लोगों को? अभी सब्सिडरी भी कैसे होता है, एक होता है जहां पे अपन फिफ्टी परसेंट के ऊपर ले रहे, सपोज एट्टी परसेंट अपन ने खरीदा तो वो सब्सिडरी हुआ। अपन हंड्रेड परसेंट भी खरीद सकते हैं, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, wholly owned subsidiary, wholly owned. इतना समझ में आ रहा है? अभी है ना जो ये नॉन कंट्रोलिंग इंटरेस्ट का कंसेप्ट है ना, वो यहां पे आता है, ये वाले पॉइंट पे आता है। अभी टेक्स्ट बुक ने इतना डिटेल में एक्सप्लेन नहीं किया है ये चीज, बट क्या होता है, सपोज अभी मैं आपको एक अकाउंटिंग दूंगा जिसमें आपको एक बार खुद से ट्राई करना है, फिर मैं एक्सप्लेन करूंगा कैसे होता है कि सपोज करते हैं कंपनी ए है अपन, एंड हम लोग कंपनी बी को एक्वायर कर रहे हैं। कितना परसेंट हम लोग ने एक्वायर किया, सपोज एट्टी परसेंट एक्वायर किया। तो अभी कंपनी ए का बैलेंस शीट कैसे दिखना चाहिए, ये कंपनी का एट्टी परसेंट आना चाहिए ना अपने बुक्स में, ऐसे अपन सोचते हैं, बट वैसा नहीं होता है अकाउंटिंग। अकाउंटिंग कैसे होता है पता है क्या, हम लोग अज्यूम करते हैं कि बी कंपनी का पूरा हंड्रेड परसेंट अपना है, क्योंकि वो सब्सिडरी है ना, मतलब अपन कंट्रोल कर रहे हैं ना वो कंपनी का, तो बेसिकली हम लोग अज्यूम करते हैं पूरा कंपनी अपनी है, पूरा कंपनी का कंट्रोल अपना है, तो अपन अपने बुक्स में ना पूरा हंड्रेड परसेंट रिकॉर्ड करते हैं। कितना परसेंट मेरा नहीं है, ट्वेंटी परसेंट ना, वो हो जाता है नॉन कंट्रोलिंग इंटरेस्ट ऐसा। तो hundred minus twenty net net eighty होता है।
समझ में आया? लॉजिकली आप बोलोगे 80% भी करते तो सही होता ना, हाँ सही होता, बट अभी अकाउंटिंग वैसा है क्योंकि है ना बुक्स में ना अभी क्या होता है, एज एन इन्वेस्टर मैं देखता हूँ कंपनी, मैं जब भी इक्विटी में देख लेता हूँ ना नॉन कंट्रोलिंग इंटरेस्ट या माइनॉरिटी इंटरेस्ट, मुझे देख के समझ जाता है कि अच्छा भाई इसने एक कंपनी को एक्वायर किया है, सब्सिडरी कंपनी है, मतलब कंट्रोलिंग स्टेक है, तो अभी कितना पैसा दिया क्या दिया वो सब मेरे को एनालिसिस करने में ईजी पड़ता है, बट वो देख के मुझे समझ जाएगा। नॉन कंट्रोलिंग इंटरेस्ट रहेगा ना बैलेंस शीट में, मतलब क्या है उसका अजम्पशन कि अपन ने कोई और एक कंपनी को खरीदा है और अपन उसको कंट्रोल कर रहे हैं, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, सब्सिडरी कंपनी। अभी ये वाला कंसेप्ट तो मैं अभी दूंगा ही दूंगा आपको, जो आपको अकाउंटिंग करना है खुद से एक बार, फिर मैं आपको सिखाऊंगा। उसके पहले ना एक और कंसेप्ट मेरे को सिखाना है जो होता है goodwill. Goodwill as a concept क्या होता है, जो पहले बैठे लेक्चर वो नहीं बोलेगा, जो नहीं बैठे वो लोग बोलो। गुडविल एज अ कंसेप्ट क्या होता है Muskan? Goodwill as a concept क्या है?
कंपनी का ब्रांड वैल्यू जैसे बोल सकते हो।
तो सपोज करते हैं कंपनी ए है और कंपनी बी है, तो कंपनी ए के बुक्स में अगर गुडविल दिख रहा है तो क्या, व्हाट डज दैट डिनोट?
बहुत टाइम से मार्केट में
यानी कि मतलब अभी suppose for example company A है, उसके बैलेंस शीट में गुडविल दिख रहा है 5 करोड़ का, इसका मीनिंग क्या है मैं वो पूछ रहा हूँ। कंपनी ए के बैलेंस शीट में गुडविल दिया हुआ है 5 करोड़, ये 5 करोड़ क्या इंडिकेट करता है? नहीं, एसेट तो है ही, एसेट के अंदर ही आता है गुडविल, बट क्या है वो डिनोट क्या करता है, इंटरप्रिटेशन क्या है उसका?
कंपनी डिसॉल्व हो रही है।
नहीं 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 भाई,
पर वो तभी ऐड।
डिसॉल्व थोड़ा बेटर वे से। हाँ आप शायद बैठे हो तो मत बोलो। वत्सल क्या लगता है आपको?
Debt repayment.
नहीं, गुडविल का मतलब क्या है? गुडविल अपन बोलते हैं ना मार्केट में इसका गुडविल है, basically trust, value, brand name, बराबर।
Brand
तो कंपनी ए के बैलेंस शीट में गुडविल है 5 करोड़ का मतलब क्या रहेगा आपके हिसाब से ऋतिक?
कंपनी ने किसी को एक्वायर किया।
अच्छा आप बैठे हो, हाँ तो है ना कंपनी नॉर्मली है ना, जब फर्स्ट टाइम सब लोग देखते हैं ना कंपनी ए के बैलेंस शीट में गुडविल ना, लोगों को लगता है कि मेरे खुद के कंपनी का गुडविल है। ऐसा थोड़ी होता है। ऐसे तो मैं finenvision का डाल दूंगा 10 करोड़ गुडविल, है ना, मेरे को क्या है बैलेंस शीट में खुद ही डाल दूंगा और इक्विटी बढ़ा दूंगा, ये तो फिर ऑन पेपर हो गया ना। तो वैसा नहीं होता। क्या होता है, अभी सपोज कंपनी ए है, उसके बुक्स में, उसके एसेट में अगर गुडविल दिख रहा है 5 करोड़, उसका मतलब ये है कि कंपनी ए ने कोई और कंपनी को एक्वायर किया है और वो कंपनी का गुडविल उसने अपने बुक्स में रिकॉर्ड किया है। अभी इसका मतलब क्या है, एक बेसिक एग्जाम्पल से मैं सिखाता हूँ आपको, ठीक है।
बाजू वाला घर है सपोज, बाजू वाला घर है ना, जो भी रहते हैं उन्होंने अज्यूम करो 60 लाख में खरीदा होगा बहुत पहले, ठीक है। उसको हम लोग क्या बोलते हैं, ओरिजिनल कॉस्ट, या तो उसका बुक्स में क्या वैल्यू है, उसने कितने में खरीदा था, 60 लाख में उसने खरीदा था, तो उसको हम लोग बोलेंगे ओरिजिनल कॉस्ट या तो बुक वैल्यू, मतलब उसके बुक्स में कितना वैल्यू, 60 लाख, ठीक है। उसके बुक्स में मतलब क्या, उस, अगर ये सपोज बाजू वाला जो फ्लैट है कोई कंपनी ने खरीदा है 60 लाख में, तो उसके बुक्स में कितना दिख रहा है उसका वैल्यू 60 लाख। पर आज के आज वो मार्केट में बेचेगा ये फ्लैट तो अज्यूम कर लो 1 करोड़ मिलेगा उसको। इसको हम लोग क्या बोलते हैं, मार्केट वैल्यू। बुक वैल्यू और मार्केट वैल्यू का डिफरेंस समझता है, मशीन्स के थ्रू समझाता हूं। अगर आपने एक मशीन खरीदा है 1 लाख का, 2 साल आपने दस दस हजार डेप्रिशिएट किया, तो 1 लाख माइनस टेन थाउजेंड नाइन्टी, फिर नाइन्टी माइनस टेन कितना हो जाएगा 80। तो आपका बुक वैल्यू कितना हो जाएगा आपके बैलेंस शीट में, पी पी एंड ई कितना दिखेगा 80,000। इसको हम लोग बोलते हैं बुक वैल्यू। बुक वैल्यू मतलब balance sheet value. Balance sheet में कितना दिख रहा है 80,000। मार्केट वैल्यू उसका कितना रहेगा, कितना भी हो सकता है। ये मशीन अगर आज के आज मैं बेचूंगा मार्केट में, हो सकता है सिर्फ 60,000 ही मिले। तो बुक वैल्यू इसको बोलते हैं हम लोग और इसको हम लोग मार्केट वैल्यू बोलते हैं, समझा? तो सिमिलरली यहाँ पे मैंने क्या बोला, वो जो कंपनी ने खरीदा है कितने में खरीदा है, 60 लाख, तो उसके बैलेंस शीट में कितना दिख रहा है वो क-, वो घर का वैल्यू 60 लाख। वो मार्केट में आज के आज बेचेगा तो उसको कितना मिलेगा, 1 करोड़। लेकिन अगर मैं खरीदने जा रहा हूं ना, तो मैं ना शायद प्रीमियम देके खरीदूंगा। सोच के देखो, क्योंकि मेरे लिए अच्छा है ना भाई, 3-4 बैच L1 का क्यों लूं, 3 बैच में बात खत्म हो जाए, बताने के लिए बोल रहा हूं, है कि नहीं। Instead of 40 student what I can do is सीधा 80 कर दूंगा और 3 ही बैच में खत्म कर सकता हूँ ना काम पूरा, 2 या 3 बैच में ही खत्म कर सकता हूँ, मेरा टाइम बचेगा, वो टाइम पे मैं कुछ और कर पाऊंगा, है कि नहीं। तो ये बेनिफिट सिर्फ और सिर्फ मेरे को मिलने वाला है ना, और किसी को मिलेगा क्या? तो कोई और उसको प्रीमियम देने को तैयार रहेगा क्या? नहीं। वो प्रीमियम कौन देने को तैयार रहेगा? सिर्फ मैं। तो मैं उसको कितना देने को तैयार रहूंगा? सपोज 1 करोड़ मार्केट वैल्यू चल रहा है, मैं उसको 1.2 सीआर देने को तैयार रहूंगा। तो जो भी मैं 20 लाख उसको एक्स्ट्रा दे रहा हूं ना, मार्केट से भी एक्स्ट्रा जो देते हैं ना, उसको हम बोलते हैं goodwill. Book value market value अलग हो सकता है, लेकिन मैं उसको क्या कर रहा हूं, मार्केट वैल्यू से भी और 20 लाख ज्यादा दे रहा हूं, वो होता है गुडविल उस जगह का। समझ में आ रहा है? अभी ये गुडविल अलग-अलग तरीके, यही कंपनी के हिसाब से कैसे हो सकता है। तो मैं हमेशा एग्जाम्पल क्या देता हूँ, आइसक्रीम के मैन्युफैक्चरर है, रॉ मटेरियल क्या है सबसे बड़ा, दूध, मिल्क। तो अभी क्या हो रहा है, मिल्क प्रोक्योरमेंट का बहुत बड़ा प्रॉब्लम हो रहा है मेरे को। कभी-कभी मिल्क का कॉस्टिंग ज़्यादा, वेस्टेज, बहुत कुछ टाइम पे नहीं आ रहा है, जिसकी वजह से माल जल्दी बन नहीं रहा, बहुत कुछ प्रॉब्लम्स है। तो मैं क्या करूंगा, मैं ना देखूंगा मेरे 3 टू 4 किलोमीटर रेडियस में कि कोई ऐसा मिल्क मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है क्या। तो सपोज शिदिल का कंपनी है मिल्क मैन्युफैक्चरिंग, तो मैं उसके पास जाऊंगा और बोलूंगा भाई उसका जो मार्केट में भाव चल रहा है ना उसके कंपनी का, सपोज चल रहा है कंपनी का भाव है उसका 5 करोड़, मार्केट का वैल्यू है वो कंपनी का। मैं उसको बोलूंगा एक काम करता हूं, मैं तेरे को छह करोड़ देता हूं। तो मैं क्या किया, मार्केट से भी उसको वन करोड़ ज्यादा दिया। क्यों दिया? क्योंकि मुझे आगे जाके बेनिफिट होने वाला है। क्या बेनिफिट होने वाला है? मेरे को टाइम पे आएगा, खर्चा मेरा कम हो जाएगा, जल्दी जल्दी आएगा तो माल भी जल्दी जल्दी बिकेगा, तो पैसे का क्रंच भी कम हो जाएगा, है कि नहीं? तो बहुत बेनिफिट है मेरे को, कॉस्ट बेनिफिट्स है, जिसकी वजह से क्या हो जाएगा, मेरा प्रॉफिटेबिलिटी बढ़ेगा। तो I am ready to give that premium. कितने का? वन करोड़ का। तो वो मैंने क्या किया, उसको छह करोड़ दिया ना पांच के जगह पे, तो वन करोड़ मैंने एक्स्ट्रा दिया। उससे क्या हुआ, मेरे बुक्स में गुडविल करके आया। अभी है ना गुडविल है ना बहुत स्कैमी नंबर होता है, कंपनीज है ना कभी-कभी बहुत ज्यादा दे देती है दूसरे कंपनी को खरीदने के लिए, और फिर ऐसा भी सिचुएशन आ सकता है कि शिदिल का कंपनी फर्जी निकला, सिर्फ बता रहा था सब सही है सही है, और मैंने भी ऑडिट नहीं किया बराबर, तो क्या हो गया, पूरा मशीन वशीन उसका पुराना हो चुका है और दूध का प्रोक्योरमेंट फिर भी नहीं हो रहा है, यानी कि फुकट मैंने एक करोड़ एक्स्ट्रा दिया ना, तो लग गए ना मेरे एक करोड़ वेस्ट ना मेरा। तो मेरे को क्या करना पड़ता है, वो गुडविल को राइट ऑफ करना पड़ता है। तो गुडविल मुझे निकालना पड़ता है मेरे बुक से, और कि-, क्या होएगा उसका दूसरा इफेक्ट, इक्विटी भी गिरेगा, मेरा गुडविल कम होगा। देखो मेरा एसेट कम होगा तो मेरा लाइबिलिटी इक्विटी में भी एक कम होना चाहिए ना, तो क्या कम हो जाएगा मेरा इक्विटी। वो सब मैं आगे बता दूंगा। उसको हम बोलते हैं इंपेयरमेंट ऑफ गुडविल, कि मैंने फुकट में उसको एक करोड़ एक्स्ट्रा दिया। हो सकता है ना ये सिचुएशन। ऐसे सिचुएशन हुआ था 2018 देयर अबाउट्स में, थॉमस कुक पीएलसी करके एक कंपनी था, ठीक है, यूके बेस्ड कंपनी। जब पीएलसी वर्ड आता है मतलब यूके बेस्ड कंपनी है, जीएमबीएच मतलब जर्मनी बेस्ड, वैसे होता है। तो थॉमस कुक पीएलसी के बुक्स में ना वन बिलियन डॉलर का गुडविल था, वन बिलियन डॉलर का, डॉलर नहीं था शायद पाउंड्स का गुडविल था। ओवरनाइट उन लोग ने हटा दिया अपने बुक से, राइट ऑफ करना पड़ा उनको गुडविल, क्योंकि उन लोग ने गुडविल लिया है मतलब किसी को तो उन लोग ने एक बिलियन एक्स्ट्रा दिया ना। 2006 या 2007 का एक्विजिशन था, उनके बुक्स में तब से एक बिलियन डॉलर का गुडविल था। ओवरनाइट उन लोगों ने गुडविल को राइट ऑफ किया और उसके अगेंस्ट इक्विटी राइट ऑफ हो गया, कंपनी बंद, ऐसा हो गया। एंड कंपनी गया बैंक्रप्सी पे, ठीक है। बैंक्रप्सी होने के बाद भी उन लोग को 30 दिन का टाइम देते कि रेगुलेटर्स टाइम देंगे आपको कि कोई और कंपनी खरीद रहा है क्या। नेक्स्ट डे लिक्विडेशन पे हो गया, कोई खरीदने को भी तैयार नहीं था। उससे भी बड़े मजेदार चीज बताता हूँ, इंडिया में भी थॉमस कुक है, पता है, बट उनका और थॉमस कुक पीएलसी का कुछ लेना देना नहीं है, 1% भी लेना देना नहीं है, सिर्फ नाम सेम है, ठीक है, मैनेजमेंट सब सब अलग है। नेक्स्ट डे इंडिया में स्टॉक मार्केट थॉमस कुक का गिरा, समझा? कुछ लेना देना नहीं था। थॉमस कुक ने अपने वेबसाइट में बकायदा डाला कि we are in no way related to Thomas Cook PLC. उनको बोलना था क्या कर रहे हो तुम लोग, क्यों गिरा रहे हो, बट उन लोग ने एकदम अच्छे फॉर्मेट में वो वेबसाइट में उन लोग को डालना पड़ गया। ऐसे होता है। तो ये सब अगर आपके पास बेसिक नॉलेज भी है ना, देखो ट्रेडिंग मैं करता नहीं हूँ, मैं investing ही करता हूँ प्योरली, बट अगर ट्रेडिंग करना है तो ऐसे करने का, क्या गिर गया ना, फुकट गिरा ना, कोई रैशनल था क्या, तो आप खरीद सकते थे। वहाँ से फिर 25% ऊपर जाएगा, मार्केट रियलाइज तो करता है तुरंत, बट वो एक दो दिन बेवकूफ़ी करता है मार्केट, अचानक बहुत गिरा देगा, फिर दो दिन बाद वापस ऊपर आ जाएगा। तो अगर एक 20% गिरा ना तो वापस वो ऊपर जाएगा तो 25% राइज होता है। समझा? ये लॉजिक समझो मैथ्स में। 100 रुपए का स्टॉक 50 में गिरता है मतलब 50% फॉल है, लेकिन 50 का स्टॉक वापस 100 में जाता है तो 100% राइज है वो। तो जब ऐसे गिरता है ना इरेशनली, आप सीधा कर सकते हो ट्रेडिंग, फिर वापस वो ऊपर। ऐसे बहुत बार होता है। एल टी फूड्स करके एक कंपनी था, है मतलब सॉरी, एल टी फूड्स करके एक कंपनी है, बेसिकली वो लोग बासमती एक्सपोर्ट करते हैं, ठीक है ना, बासमती राइस एक्सपोर्ट करते हैं। गवर्नमेंट का एक आया रूल आया कि हम लोग अभी है ना राइस के एक्सपोर्ट्स में टैक्स डाल देंगे, ठीक है, लेकिन नॉन बासमती, वो जो था वो स्टेटमेंट है ना ऐसा था कि हम लोग है ना नॉन बासमती राइस में टैक्स डालेंगे। एल टी फूड्स करता है प्योर बासमती, गिरा दिया एल टी फूड्स को, 83 पे कुछ आ गया, 100 पे कुछ चल रहा था, 83 पे आ गया या 86 वो उस पे आ गया। तभी थोड़ा भी नॉलेज रहता ना आप डाल सकते थे। 86 पे डाले, फिर मार्केट वापस बूम किया, 110 गया, हो गया ना 20-25% मिल जाता है डायरेक्ट, समझा? बट इसके लिए आपको नॉलेज चाहिए, आपको इस क्या क्या नॉलेज होना चाहिए। अभी फॉर्चुनेटली वो टाइम पे मैं एल टी फूड्स देख रहा था और तभी ही टाइम पे न्यूज़ आया, बट मैंने तो ज़्यादा नहीं किया, मैंने थोड़ा ही ट्रेड, मतलब देखो मेरे को देखने का था कि कैसा, मैंने कुछ अलग वे में बैटिंग किया था, बट वो नीचे गिरा तब मेरे को लगा अरे फुकट गिरा, क्योंकि वो न्यूज़ आया एंड फिर ऐसे हो गया। तो ऐसा बहुत बार होता है इंडिया में, बहुत बार होता है, अलग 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 कंपनीज के साथ। डॉक्टर लाल के साथ हुआ था जब ये टाटा वन एम जी आया था मार्केट में, ठीक है, वन एम जी पहले से था, फिर टाटा आया उसके साथ कोलैब करने, तो टाटा वन एम जी जैसी आया ना मार्केट में, टाटा वन एम जी ने सब जो भी ब्लड टेस्ट है ना 60% दाम में देना चालू कर दिया डॉक्टर लाल का, और न्यूज में आ गया कि टाटा वन एम जी आ गया है, इतना कम प्राइस में कर रहे हैं, ये वो ये वो, और डॉक्टर लाल गंदी तरह गिरा, 2600 था कुछ 2500 पे आया, फिर सीधा 1800 पे आ गया। तो मेरी भी फटी कि भाई ये क्या है, और डॉक्टर लाल अच्छा कंपनी है, मतलब फंडामेंटली बहुत स्ट्रांग है डॉक्टर लाल। तो हम लोग सब लोग आए, टीम आया, मैंने क्या किया, टाटा वन एम जी का डेटा निकाला, क्योंकि टेंशन तो आता ही है भाई, क्योंकि ये investing स्टॉक है, डॉक्टर लाल ट्रेडिंग वेडिंग नहीं। तो टाटा वन एम जी का हम लोग ने निकाला एनुअल रिपोर्ट नंबर्स, वो हम लोग को मिल जाता है, जोबा कॉप करके एक है वेबसाइट, वहाँ पे तुम लोग चार सौ पाँच सौ रुपये दे के उठा सकते हो सीधा डेटा, प्राइवेट कंपनी है वो, टाटा वन एम जी लिस्टेड नहीं है, ठीक है। वो कंपनी, मैंने सिर्फ दो ही चीज़ किया वो टाइम, टाटा वन एम जी का एनुअल रिपोर्ट निकाला दो साल का, और देखा उसका कि क्या नंबर्स है, क्या वो ये भाव पे बेच सकता है। बेसिकली तीन सौ रुपये चार सौ रुपये के भाव पे अगर वो ब्लड टेस्ट कराएगा उसको प्रॉफिट होगा कि लॉस होएगा। वो कंपनी लॉस पे लॉस, लॉस पे लॉस कर रहा था, तो मेरे को पक्का पता था ये चांस ही नहीं है, फिर भी टेंशन तो आता है, ठीक है। फिर क्या हुआ, मैंने दो ही चीज़ किया, अभी मैं और मेरा एक और, अ, था टीम मेंबर, मैंने बोला ब्लड टेस्ट कराते हैं, ठीक है। मैंने डॉक्टर लाल को करवाया, उसने टाटा वन एम जी का कराया, टाटा वन एम जी का बंदा आया, उससे पूरा बात किया हमने, तो उसने बोला कि जब से टाटा ने एक्वायर किया बहुत सही था, सब कुछ मस्त था, मतलब सब कुछ एकदम स्टैंडर्डाइज हो गया है। तो मैंने बोला भाई लेकिन चार सौ तीन सौ में आप कैसे करा रहे हो? तो बोलता है सर ये प्रमोशनल प्राइसेस है, एक महीने से ज़्यादा अपन कर नहीं सकते, ख़त्म। वो दो चीज़ से ना मैंने दिमाग में लगा दिया कि भाई ये लोग ये कंटिन्यू तो कर ही नहीं सकते, फंडामेंटल से ही समझ रहा है, प्लस उसने डायरेक्ट मुंह से बोल दिया, ठीक है। तो ये जो न्यूज़ फ्लैश हो रहा है फुकट का टेंशन है। वो दिन मैंने कुछ फोर, फोर पॉइंट फाइव लैक्स का डॉक्टर लाल खरीदा, मतलब इसमें लेकिन अजम्पशन है कि डॉक्टर लाल का एनालिसिस पहले ही कर चुका है मैं, ठीक है। ये एनालिसिस जो मैं आपको बोला उसके बेसिस पे नहीं खरीदा है, मैंने ऑलरेडी एक एनालिसिस कर चुका हूँ, ऑलरेडी मैंने आठ सौ रुपये में खरीदा था प्री कोविड, थर्टी सिक्स हंड्रेड में बेचा, फिर बाद में अठारह सौ पे गिरा, मतलब धीरे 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 गिरा, फिर अभी अठारह सौ पे आया था बीच में। तो अभी मैंने वापस खरीदना स्टार्ट किया फर्स्ट लॉट वापस पूरा, क्योंकि मुझे लगा बहुत इररेशनली गिरा है वो स्टॉक को। लिटरली फोर डेज या फाइव डेज में ट्वेंटी टू हंड्रेड पहुंच गया। अभी वो गिरा रहेगा वापस, कुछ न्यूज़, अ, उसका रिजल्ट्स की वजह से थोड़ा गिरा रहेगा, बट वो वापस ट्वेंटी सिक्स हंड्रेड गया। तो अगर जिसको ट्रेड भी करना है वो यहाँ पे खरीद के यहाँ पे बेच सकता है, बट इसके लिए उसको नॉलेज चाहिए फंडामेंटल्स एंड ऐसे न्यूज़ का, समझ में आ रहा है। तो ये अभी आपको मैंने लाइव तीन एग्जाम्पल्स दिए, ये सब कुछ होता है इंडिया के मार्केट्स में, बट आपको सिर्फ देखना पड़ेगा और आपको इसमें एफर्ट्स लगता है एनालिसिस का। क्लियर है क्या? अभी मैं आपको, अ, दो कंपनी का देने वाला हूँ डेटा, प्लीज लिख लो, बहुत बेसिक डेटा है, बैलेंस शीट ए और बी का। आपको बस लिखना है कि एक्वायर होने के बाद कैसे होगा करके, ठीक है। कंपनी ए है और कंपनी बी है, company A company B. Company A का बैलेंस शीट है Equity 1000, cash 500, asset 500। Company B का इक्विटी है 400 और एसेट है 400, ठीक है। कंपनी ए कंपनी बी का 80% एक्वायर करता है 320 में। कंपनी ए कंपनी बी का 80% एक्वायर करता है तीन सौ, थ्री हंड्रेड ट्वेंटी पे, 320 पे एक्वायर करता है। कितने का टोटल एसेट्स? 400, उसका 80% मतलब 320, फोर, four hundred into eighty percent is 320, तो 320 पे एक्वायर करता है। अभी एक्वायर करने के बाद ए कंपनी का बैलेंस शीट कैसे दिखेगा ये मुझे बताओ। मतलब हम लोग को अजम्पशन क्या करना है, अज्यूम क्या करना है, पूरा 100% अपन ने खरीदा है, जितना मेरा नहीं है वो नॉन कंट्रोलिंग इंटरेस्ट आएगा। अभी बहुत सारे स्टूडेंट्स क्या करते हैं, ये जो इक्विटी है ना वो भी इधर ऐड करते हैं। हमेशा याद रखना एक्विजिशन के टाइम पे एसेट्स और लाइबिलिटीज आता है, तो जो बचता है वो टैलिंग फिगर मेरा इक्विटी ऑटोमेटिकली हो जाता है। ये एसेट आएगा और लाइबिलिटी कुछ है तो आएगा अपने बुक्स में, यहाँ पे लाइबिलिटी नहीं है ना तो सिर्फ एसेट आएगा, कभी भी इक्विटी नहीं आता। इक्विटी अपना टैलिंग फिगर होता है, ठीक है। इतना मैंने आपको बताया, इसके बेसिस पे आप ट्राई करो, ठीक है। 5 मिनट्स लो, ट्राई करो, उसके बाद मैं आपको ये बताऊंगा, ठीक है। लिख लो अभी।